हाँ जी, नेक्स्ट सृष्टि बताइए, तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हम्म
सर उसी में सेकंड क्वेश्चन था।
अच्छा, इसमें समझ नहीं आ रहा जो क्वेश्चन आपने पूछा है ये दो हज़ार नौ का अगर है तो किसी ने आज तक पूछा क्यों नहीं इतने पाँच चार पाँच सालों में? ऐसा नहीं पूछा नहीं होगा, हो सकता है मुझे याद ना हो, मे बी
सर बुक में भी सोल्यूशन है, समझ में नहीं आया था, मैंने देखा था।
सोल्यूशन है समझ नहीं आया, क्यों समझ नहीं आया?
Yes sir.
तो दो हज़ार नौ का है ना, ठीक है मैं देखता हूँ सोल्यूशन इसका, तो फिर मैं बताऊँगा, मतलब प्रॉपर प्रूफ होगा। लेकिन अच्छा उस समय जैसे तब दो हज़ार नौ में था ना, तो उस समय बहुत टाइम होता था एग्जाम में, उनतीस क्वेश्चन ही आते थे, तीन घंटा होता था, अब आपके पास साठ क्वेश्चन हैं, लेकिन ठीक है फिर भी सॉल्यूशन आप प्रूफ, जनरल क्वेश्चन है ये, कोई प्रूफ होगा वो देखना पड़ेगा मुझे भी, प्रूफ हो सकता है। सो, इसमें बताइए क्या दिक्कत है। पी जो है इसको प्रोजेक्शन मैट्रिक्स बोलते हैं, ठीक है, तो ये थ्योरम है, प्रोजेक्शन मैट्रिक्स is, एक तो ये जो मैट्रिक्स है ना, ये P जो है X X transpose upon X transpose X, इसको प्रोजेक्शन मैट्रिक्स बोला जाता है। और इसका जो आइगन वैल्यूज आता है ना, एक आइगन वैल्यू वन होगा, बाकी सब जीरो आएगा, ऐसा होता है, ठीक है। ये पी एन क्रॉस एन की मैट्रिक्स है, है ना, P is n cross n matrix. So ये एन क्रॉस एन मैट्रिक्स है, एक आइगन वैल्यू वन आती है और बाकी सब जीरो आएगी, तो इसका रैंक वन आएगा एक्चुअली, ठीक है। तो थ्योरम है ये सिंपल। देखो एक्चुअली ये भी थ्योरम है, जो पिछला क्वेश्चन था वो भी कहीं ना कहीं थ्योरम को इन्होंने क्वेश्चन बना दिया, ये भी एक थ्योरम ही है जिसको क्वेश्चन बना दिया। सो, तो देखो फिर से एक्चुअली मैं जनरल क्वेश्चन में क्या करता हूँ, मैं सिंपल सा एक वो लगा लेता हूँ। तो अभी के लिए हालांकि मुझे थ्योरम पता है, सो फॉल्स कौन सा ये पूछ रहा है ना, तो बस अभी चेक कर लो, सिमेट्रिक होगा ये। अगर मैं पी ट्रांसपोज निकालता हूँ, देखो नीचे नंबर है, ये नंबर है, इसका कोई टेंशन नहीं लेना है, तो ये एक नंबर है, तो इसको आप के मान के हटा सकते हो, जैसे वन बाई के टाइप का मैट्रिक्स आपका ये है एक्स एक्स ट्रांसपोज। सो अब ये पी हमारे पास कुछ ऐसा है, वो डिनोमिनेटर में एक नंबर है, उसको नॉर्म बोलते हो, मैग्नीट्यूड भी बोल सकते हो आप, नॉर्म है एक्चुअली वो, norm x square. So P transpose जब लोगे तो क्या बनेगा, one by k as it is, x x transpose आ जाएगा। सो सिमेट्रिक तो है, सेम ही आ गया ना। सो सिमेट्रिक भी है, I think idempotent या ऑर्थोगोनल, इसमें से एक थ्योरम है। प्रोजेक्शन मैट्रिक्स क्या होता है, ऑर्थोगोनल होता है या आइडेम्पोटेंट होता है, ये एक थ्योरम है, देख के बताओ।
I think orthogonal होता है ना। थ्योरम क्या कहता है बताओ, स्टेटमेंट याद है या आइडेम्पोटेंट होता है, ये देखना पड़ेगा। आइडेम्पोटेंट है I think, एक थ्योरम है, मैं देख लेता हूँ बुक में एक बार, रुक जाओ। आ,
Sir, a matrix is idempotent if and only if it is projection.
हाँ तो ठीक है, फिर तो आइडेम्पोटेंट है, ऑर्थोगोनल जरूरी नहीं है इसका मतलब। हाँ एक ओके, ये थ्योरम है, ठीक है ना। प्रोजेक्शन मैट्रिक्स जो है ना ये this is idempotent, मतलब सिंपल है कि आप अगर पी स्क्वायर निकालोगे ना तो ये पी के ही इक्वल आएगा, यही ना। तो ये थ्योरम है, मतलब this is a call projection matrix, इसका रैंक वन होता है हमेशा, और इसके आइगन वैल्यूज वन, बाकी सारी आइगन वैल्यू जीरो होती है, और ये आइडेम्पोटेंट होता है, ऑर्थोगोनल जरूरी नहीं है। अब मैं फिर से आपको मैं बताना चाहूँगा, जैसे मान लो किसी ऑप्शन को गलत दिखाना है तो आप किसी चक्कर में मत पड़ो। जैसे सिंपल क्या करो, एन को फिर से टू मान लो, वन ट्रिवियल केस हो जाता है तो टू ले लो आप, सिंपल। इसी क्वेश्चन में देखो यहाँ पे इस क्वेश्चन में गौर करो, उसने ब्रैकेट में लिखा है एन मोर देन वन, तो अब आप एन को वन नहीं ले सकते। पिछले क्वेश्चन में उसको लिखना चाहिए एन मोर देन वन, ऐसा नहीं लिखा है। इस क्वेश्चन में लिखा है कि n is strictly more than one, so हम एन को टू ले सकते हैं यहाँ पे। और फिर क्या कर सकते हैं, एक्स कोई भी वैक्टर है, नॉन जीरो वैक्टर है, तो अभी के लिए मान लो एक्स को मान लेता हूँ वन वन, तो एक्स ट्रांसपोज क्या हो जाएगा वन वन, तो एक्स एक्स ट्रांसपोज कितना हो जाएगा वन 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 वन, तो इसको मल्टीप्लाई कर लोगे तो वन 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 आ गया, ठीक है, यही आएगा। और एक्स ट्रांसपोज एक्स निकाल लोगे तो ये आ गया टू आ गया, तो फाइनली जो पी मैट्रिक्स आ गया वो आ गया one by two one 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 one. अब देखो ये ऑर्थोगोनल जरूरी नहीं है, तो ये पी मैंने एक एग्जाम्पल लिया, तो एग्जाम्पल फॉल्स होने की गारंटी देगा, ट्रू की गारंटी नहीं देगा, फॉल्स की गारंटी देगा। तो पी मेरा एक निकल गया हाफ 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 हाफ। क्या ये क्या ये ऑर्थोगोनल है? तो ऑर्थोगोनल होने के लिए इसके स्क्वायर का सम वन होना चाहिए था, ऐसा तो नहीं हो रहा है। ऑर्थोगोनल में क्या होता है, किसी भी रो या किसी भी कॉलम के एलिमेंट्स के स्क्वायर का सम वन होता है, ऐसा तो नहीं हो रहा। This is not orthogonal. तो ये अकेला एग्जाम्पल काफी है, मुझे एक फॉल्स ऑप्शन चुनना है, बाकी तो ट्रू ऑप्शन है, तो B option is false, this is not orthogonal. बाकी होगा। अब आइडेम्पोटेंट चेक कर लो, अब पी स्क्वायर फाइंड करके देखो, पी आएगा, आप इसी में पी स्क्वायर निकालो, पी आएगा, तो आइडेम्पोटेंट तो है, ऑर्थोगोनल है नहीं, सिमेट्रिक है, सिमेट्रिक है, देखो है, और रैंक बी वन है, रैंक वन आएगा, ठीक है। तो ये थ्योरम है, orthogonal matrix has rank one, sorry projection matrix has rank one, it is symmetric, it is idempotent, it may not be orthogonal, जैसे यहाँ पे एग्जांपल बनाया मैंने, ठीक है। <clears throat> Okay हाँ जी, नेक्स्ट किसका टर्न है? तो
सर मेरा भी सर वो लिमिट वाला एक क्वेश्चन।